एल्युमिनियम के पात्र का करता है जो उपयोग, आमंत्रित करता सदा वह 48 रोग। नमस्कार, मैं ऋचा भाटिया आप सभी का स्वागत करती हूँ AROGYA में। दोस्तों, कहा जाता है कि एक सेहत हजार नियामत, यानी कि अच्छा स्वास्थ्य किसी भी वरदान से कम नहीं। इसलिए स्वास्थ्य को अच्छा रखने के लिए हमें ऐसा कोई भी काम नहीं करना चाहिए जो हमें रोगी बना दे। तो आइए आज के इस प्रोग्राम की शुरुआत करते हैं और स्वागत करते हैं Haridwar कनखल के जाने माने Valid Deepak Kumar जी का। वैद्य जी, आपका बहुत बहुत स्वागत है AROGYA में।
नमस्कार।
तो आइए प्रोग्राम की शुरुआत करते हैं आपके पेशेंट के साथ जिन्होंने आपसे एक बहुत ही अच्छा उपचार पाया है। तो आइए देखते हैं कौन है।
मेरे को प्रॉब्लम थी Arthritis की पहले शुरू से। उसके बाद बुखार आया, बुखार आके मैं बिल्कुल जाम हो गई। फिर मैं वैद्य जी के यहाँ गई। ऐसा हो गया मैं चलने फिरने तो परेशान हो गई बस। टॉयलेट जाना भी मुश्किल और उठना बैठना भी। हाँ, अगर पैर फल गए तो सीधे मोड़ने मुश्किल हो गए, अगर मोड़ लिए ज़बरदस्ती तो फैलने मुश्किल हो गए। तो ये कंडीशन हो गई थी मेरी। तो फिर वैद्य जी के यहाँ गए हम, वैद्य जी के यहाँ मेरा Treatment चला। अब मुझे उसमें आराम मिला। अब मैं चल फिर भी लूँ, अपना काम भी स्वयं कर लूँ, नहाने का भी सब काम ही स्वयं कर लेती हूँ अपने काम।
श्रीमती शांति देवी जी जो आपके शहर Haridwar से ही हैं, इनको बुखार की दिक्कत थी और गठिया की दिक्कत थी। तो जब आपके पास आए, क्या ये पहले कहीं से Treatment ले चुके थे और आपने इनको क्या Treatment दिया?
इनको गठिया थी, गठिया के साथ साथ बुखार बहुत रहता था। बुखार दो तरह का है, एक किसी इन्फेक्शन के द्वारा और दूसरा किसी बीमारी के द्वारा। जब भी कोई हमारे शरीर के अंदर इन्फेक्शन होगा, हमारा प्रतिरोधक तंत्र उससे लड़ने की पूरी कोशिश करता है और इस लड़ाई में हमारा टेम्परेचर शरीर का बढ़ जाता है, जिसको बुखार कहते हैं। इसीलिए बुखार सब बीमारियों का राजा है। कोई भी बीमारी आएगी, बुखार उसके साथ जरूर आएगा। और इनको गठिया बहुत ज़्यादा विकृत रूप में थी और साथ में गठिया के कारण इनको अक्सर बुखार आता था।
ज्वर बढ़ता तृष्णा अधिक, लगती दाह अपार, वर्ण पीत हो देह का, मूर्छा बारंबार। ज्वर इनको बार बार बढ़ता था और तृष्णा यानी कि प्यास अधिक लगती थी, शरीर में जलन रहती थी, जिसके कारण शरीर इनका पीला पड़ने लगा था। चमड़ी नख पीत हो, मूर्छा भ्रम अतिसार, बड़े स्वेद ज्वर भी चढ़े, तृष्णा जलन अपार। और साथ में इनको बहुत ज़्यादा दिक्कत पेट की भी रहती थी। और सही बात तो ये है कि वात रोग हमारे शरीर में तभी बढ़ता है जब पेट हमारा डिस्टर्ब हो, पेट में गैस बहुत ज़्यादा बने, मल हमारा पेट के अंदर सड़ने लगे और उस सड़े हुए मल का जो रस है वह हमारे शरीर में रक्त के साथ जा कर के जॉइंट्स में डिपॉजिट होने लगता है, जिसके कारण गठिया बनती है। और गठिया में आदमी दर्द से इतना परेशान हो जाता है। मॉडर्न साइंस में इसकी कुछ दवाइयाँ हैं। एक कैल्शियम, किसी भी डॉक्टर के पास जाएंगे तो आपको गठिया में तीन दवाई मुख्यतः लिखेंगे। एक कैल्शियम, दूसरा मल्टीविटामिन और तीसरा पेन किलर। साल्ट काफ़ी हद तक सिमिलर होंगे, दवाइयों के नाम हो सकता है अलग अलग हों। और साथ में कोई हल्का डॉक्टर होगा वो स्टीरॉइड्स लगा देगा। स्टीरॉइड्स के खाने से शुरू में तो अच्छा आराम लगेगा, लेकिन उसके बाद आदमी बिल्कुल अशक्त हो जाता है, उसकी शरीर की हड्डियां गलने लगती हैं, किडनीज पे फ़र्क पड़ता है और उसका इम्यून सिस्टम बहुत बुरी तरह बैठ जाता है। इनको दिक्कत थी गठिया की। मैंने गठिया में इनको वर्धवा चिंतामणि और मकर ध्वज इन दो का प्रयोग कराया। ये दोनों स्वर्ण योग हैं और मकर ध्वज मरे हुए आदमी को भी एक बार जिंदा कर देती है। इसमें तीन चीज मुख्यतः है, गंधक, पारा और सोना। और ये हमारे बॉडी के जितने भी ऑर्गन्स हैं उनको एक्टिवेट करती है, हमारी अग्नि प्रदीप्त करती है और शरीर में जान लाती है। इसके साथ साथ जो बुखार आता था, बुखार के लिए हमारे बाबा जी के समय का एक नुस्खा है सितारी वटी। बहुत ही अच्छा, किसी भी प्रकार का बुखार हो, चाहे वो टाइफाइड हो, मलेरिया हो, डेंगू हो, चिकनगुनिया हो, वायरल हो या किसी भी प्रकार की डिजीज फीवर हो, गोदंती, स्फटिक भस्म, मिश्री और स्वर्णगैरिक द्वारा ये निर्मित सितारी वटी हर प्रकार के बुखार में अपना चमत्कार दिखाती है। सितारी की दो वटी करती रुख संहार, मंद ज्वर में नीर है पीनस का उपचार। ये सितारी वटी बुखार के साथ साथ पीनस यानी कि साइनस, सर्दी लगना, सिर में दर्द होना, इसमें भी अपना बहुत अच्छा रिजल्ट दिखाती है। मैंने इनको सितारी के साथ साथ सुदर्शन घनवटी और संशमनी वटी, ये दो दवाई दिन में दो बार पानी के साथ दी। इनका बुखार धीरे धीरे दूर हुआ। गठिया के लिए मैंने इनको वरद्वाज चिंतामणि, मकरध्वज और प्रवाल पिष्टी और साथ में एकांगवीर रस, इनका इनको प्रयोग कराया। धीरे धीरे इनके शरीर में जान आने लगी और गठिया की जो हम दवाई मुख्यतः बनाते हैं, मनोहर बूंद रामफल वटी, शिलाजीत वटी और दशमूल घनवटी। शिलाजीत वटी में शिलाजीत और गुग्गुल्स दोनों हैं। गुग्गुल्स जॉइंट्स के लिए बहुत अच्छी औषधि है। इनके सेवन से इनको गठिया में आताशीत लाभ हुआ। धीरे धीरे इनको इस रोग से मुक्ति मिली। जहाँ इनका आर ए फैक्टर 300 से ऊपर रहता था, नेगेटिव हुआ, नॉर्मल हुआ और भगवान के आशीर्वाद से अब ये बिल्कुल स्वस्थ हैं।
क्या बात है, बहुत बहुत शुक्रिया हमारे साथ ये सब शेयर करने के लिए। इसी के साथ एक कॉलर हमारे साथ जुड़ चुके हैं, आइए उनसे बात करते हैं।
जी।
हेलो।
हेलो।
जी, कौन बोल रही हैं?
जी मैं राधा बोल रही हूँ।
कहाँ से?
ये देहरादून से।
बहुत बहुत स्वागत है आपका। वैद्य जी से क्या पूछना चाहते हैं?
ये वैद्य जी को वैद्य जी को मैं ये पूछना चाहती थी, मेरी पेट की समस्या है ना।
जी, क्या समस्या है आपकी?
ये मेरे को पंद्रह सोलह साल पहले से मतलब जैसे मतलब एक अजीब सी महसूस होता था, मतलब चक्कर से आते थे, गैस टाइप का बनता था पेट में।
हम्म हम्म।
बीपी वगैरह तो चेक कराया था, ऐसा कुछ नहीं है, सब नॉर्मल है। मतलब बीपी तो मेरा घटता है, बढ़ता नहीं है। और बाकी शुगर वगैरह सब चेक कराया, नॉर्मल ही है।
आप लेट के टीवी तो नहीं देखते?
हाँ जी, लेट के टीवी तो लेट के ही देखते हैं।
ठीक बहन जी, बहुत अच्छा होगा, अपना मैनेजमेंट ठीक करें। लेट के टीवी देखना, बहुत झुककर काम करना, ये सर्वाइकल स्पॉन्डिलाइटिस यानी कि मन्य स्तंभ को आमंत्रित करती हैं। और इस बीमारी में पेट में होल सी उठना, घबराहट होना, चक्कर से आना, जी कच्चा होना, उल्टी होना, इसके लिए बहुत अच्छा होगा आप बिल्कुल फ्लैट लेटें, तकिया निकाल दें, झुककर काम ना करें और बैठ करके टीवी देखें। अक्सर लेडीज़ लेट करके टीवी देखती हैं, उनको ये दिक्कत बहुत जल्दी से क्लिक करती है।
उसके लिए आप रामफल वटी और शिलाजीत वटी दिन में दो बार दो दो गोली सेवन करें। चक्कर आते हों तो जवार मोरा होलदिल वटी इसको सेवन करें और पेट में जो गैस बनती है उसके लिए रात को प्रतिदिन प्रवाही आहार चूर्ण की एक चम्मच आप नियमित रूप से दूध या पानी के साथ सेवन करें, आपका पेट ठीक रहेगा, चक्कर नहीं आएगी, सर्वाइकल की दिक्कत दूर होगी और जो घबराहट बेचैनी सी रहती है वह भी निश्चित रूप से ठीक हो जाएगी।
बहुत बहुत शुक्रिया वैद्य जी। तो मुझे पूरा यकीन है आपको आपके सवाल का जवाब मिल गया होगा, लेकिन दर्शकों अगर आपका भी ऐसा कोई सवाल है, किसी बीमारी से आप परेशान हैं, तो परेशान मत होइए, सीधा इन नंबर्स पे कॉल कीजिए जहां पर आप डायरेक्ट वैद्य जी से बातचीत कर सकते हैं। उसके अलावा अगर आप अपॉइंटमेंट फिक्स करना चाहते हैं तो भी आप इन नंबर्स पे कॉल कर सकते हैं। व्हाट्सएप के ज़रिए आप हमें अपने सवाल भेज सकते हैं, ईमेल के ज़रिए। और इसी के साथ अगर आपने कोई भी एपिसोड मिस कर दिया है तो टेंशन मत लीजिए, आप हमारे सारे एपिसोड्स You Tube पर देख सकते हैं। तो जैसा कि आज एपिसोड की शुरुआत में हमने बुखार के बारे में, फ़ीवर के बारे में हमने बात की, जो आपके पेशेंट थे उनको फ़ीवर था गठिया के साथ साथ, तो वैसा ही एक ईमेल आया था हमारे पास जिसमें एक माँ ने अपने बेटे के लिए पूछा। उनका कहना है कि छः साल का उनका बेटा है और उसको आए दिन बुखार होता रहता है, लेकिन उन्होंने जितने भी टेस्ट कराए हैं वो सब नॉर्मल है, तो इसका कारण क्या है?
ऋचा जी, अगर बार बार बुखार आता है तो कोई ना कोई इन्फेक्शन उनको क्लिक करता है और ये हो सकता है कि उनकी प्रतिरोधक क्षमता बहुत कम हो गई हो। कुछ लोग अपने बच्चे को एंटीबायोटिक्स बहुत ज़्यादा प्रयोग में देते हैं या डॉक्टर्स के थ्रू करवाते हैं, जिसके कारण उनका इम्यून सिस्टम डाउन हो जाता है। ऐसे रोगों के लिए मैं कहूँगा, बच्चे की उम्र अभी छः साल है तो बहुत अच्छा होगा कि यह माता अपने बच्चे को प्रतिदिन दिन में दो बार एक चम्मच ब्राह्मी चाय दूध, पानी या चाय के अंदर उबालकर इसको सेवन कराएं। ब्राह्मी चाय सेवन में बहुत अच्छी है। इसके अंदर तुलसा, सौंठ, मुलैठी, आज्ञा घास, लाल चंदन, सुगंध वाला, सौंफ, काली इलायची इत्यादि से बनती है। इसको ये प्रयोग में दें तो इसका इम्यून सिस्टम स्ट्रांग होगा। साथ ही साथ इसको रसायन प्राश एक एक चम्मच सेवन करें। ग्रोइंग एज है, इसकी इम्यूनिटी पावर बढ़ेगी, इसको निश्चित रूप से लाभ मिलेगा। और एक Ayurveda की बहुत अच्छी दवा है संशमनी वटी, गिलोय घन वटी। किसी अच्छी फार्मेसी की लेना या पाँच से सात ग्राम गिलोय को पानी में उबालकर इसको छान करके पिलाएं। थोड़ा टेस्ट में कड़वा होता है, हो सकता है बच्चा ना ले, तो किसी अच्छी फार्मेसी की, बहुत से लोग, बहुत सी फार्मेसियाँ चूर्ण की गोली बनाती हैं जो कि कुछ काम नहीं करती। इसका यदि घनसत्व होगा तभी काम होगा। तो इसकी एक एक गोली दिन में दो बार प्रतिदिन दो तीन महीने खिलाएंगे। यह रसायन भी है और त्रिदोषनाशक है, इसका कहीं कोई साइड इफेक्ट नहीं है। बच्चे हों, बूढ़े हों, जवान हों, सगर्भा स्त्री हो, महिला किसी भी प्रकार की स्थिति में हो, इसको आंख बंद करके सेवन कर सकते हैं। बच्चे को एक से दो गोली दो बार संशमनी वटी की जरूर सेवन करें। मैं उम्मीद करूंगा इसको आगे कभी भविष्य में बुखार नहीं आएगा और इसका इम्यून सिस्टम भी स्ट्रांग होगा। कभी-कभी मौसम परिवर्तन पे दिक्कत जल्दी क्लिक करती है, उसमें भी यह प्रयोग बहुत लाभ देगा।
जी, बहुत बहुत शुक्रिया। इसी के साथ एक और कॉलर हमारे साथ जुड़ चुके हैं, आइए उनसे बात करते हैं।
जी।
हेलो,
मैं हृदयेश कुमार चौहान दिल्ली से बोल रहा हूँ।
बहुत बहुत स्वागत है आपका। वैद्य जी से क्या सवाल करना चाहते हैं आप?
अ, मुझे बीपी के बारे में जरा थोड़ा सा जानकारी चाहिए। मेरे को बीपी रहता है, ब्लड प्रेशर।
जी।
भगवान, बीपी हाई है या लो है?
ब्लड प्रेशर मेरा ऊपर का हाई रहता है, नीचे का नॉर्मल है। नी-, नीचे का 82 से, अ, अ, 90 तक रहता है।
ठीक।
और ऊपर का जो है 160 से, अ, 185 तक रहता है।
ये ज़्यादा है। इसका कारण क्या है?
इसका देखो जी, मैं नॉर्मल खाना खाता हूँ, एक्सरसाइज भी करता हूँ, लेकिन इसका रीजन कुछ समझ में नहीं आता।
कहीं बहुत ज़्यादा तनाव तो नहीं रहता आपको?
सर ऐसा तो कुछ नहीं है, लेकिन बिजनेस है, थोड़ा बहुत तो रहता है।
ठीक। भगवान, जिस मरकरी प्रेशर से हार्ट ब्लड को ले और जिस मरकरी प्रेशर से हार्ट ब्लड को छोड़े, उसको कहते हैं ब्लड प्रेशर। सुबह के समय सभी लोगों का ब्लड प्रेशर लोअर साइड में, दोपहर को नॉर्मल साइड में और शाम को हायर साइड में रहता है। लेकिन ऊपर का बीपी 140 से ऊपर नहीं होना चाहिए। वैसे तो 90 प्लस एज ये एक थ्योरी थी, लेकिन अब ये थ्योरी फेल हो गई। कोई आदमी 90 साल का है तो उसके लिए 180 बीपी नॉर्मल नहीं है। मेरे हिसाब से 140 से ऊपर बीपी नहीं रहना चाहिए। नीचे का 80 से 90 के बीच में, ऊपर का 140 से कम आपकी उम्र के हिसाब से। इसके कई कारण हैं। जैसे आपने कहा बिजनेस है, बिजनेस में आप तनाव यदि रखते हैं तो उस तनाव को सिर्फ दुकान तक ही रखें। दुकान बढ़ाने के बाद उस तनाव को वहीं की वहीं छोड़ दें, नहीं तो यह तनाव आपके शरीर को खाने लगेगा। दूसरा, कुछ लोग पेशाब ज़्यादा ना आए इस कारण से भी पानी का सेवन कम करते हैं। पानी प्रति व्यक्ति को कम से कम 4 लीटर अवश्य सेवन करना चाहिए। बहुत से लोग पानी प्यास लगने पे चाय का सेवन करते हैं, जिसके कारण उनकी प्यास भी मरती है और शरीर में पानी की पूर्ति नहीं हो पाती। और पानी यदि हम ज़्यादा पिएंगे तो हमारा पेशाब ज़्यादा आएगा, किडनी पे साइड इफेक्ट नहीं होगा, ब्लड प्रेशर नॉर्मली रूप से नॉर्मल रहेगा। जब बीपी बहुत ज़्यादा बढ़ जाता है तो इसमें मॉडर्न में पेशाब डाययूरेटिक, पेशाब ज़्यादा लाने की दवाई देते हैं। पेशाब ज़्यादा आता है तो बीपी भी कम होने लगता है। लेकिन इन चीज़ों के साइड इफ़ेक्ट्स हैं। यदि हम नेचुरल तरीके से इसको प्रयोग में दें तो कहीं कोई साइड इफ़ेक्ट नहीं है। दूसरा, नमक। नमक का प्रयोग कम से कम करें।
आप सेंधा नमक प्रयोग में लें, वैसा नमक ना लें। दूसरा, कुछ फल और सलाद ऐसे हैं जो पानी की पूर्ति करते हैं। आप खाने में भोजन के साथ साथ सलाद का सेवन ज़्यादा करें। कुछ फल ऐसे हैं जिनमें पानी की मात्रा ज़्यादा है, आप उसको भी प्रयोग में लें। सर्दियों में तो तरबूज नहीं, गर्मियों में तरबूज का सेवन करें। गर्मियों में मौसमी इत्यादि ज़्यादा से ज़्यादा प्रयोग में लें। गाजर का रस प्रतिदिन लें या गाजर चबा के खाएं। गाजर के सेवन से भी आपको ब्लड प्रेशर में बहुत लाभ मिलेगा। लौकी, लौकी का प्रयोग ज़्यादा करें। लौकी, तोरी, टिंडा, परवल वैसे तो ये बहुत एवरग्रीन सब्जियां हैं, बारह महीने आप इसको खा सकते हैं, कहीं कोई नुकसान नहीं है। और नमक, मिर्च, मसाले, जंक फूड इनको प्रयोग में ना लें, आपको निश्चित रूप से लाभ मिलेगा। और यदि फिर भी आपको असर कम लगता है तो आप दो दो गोली मुक्तावटी और जवाहर मोरा होलदिल इसकी प्रयोग में लें, निश्चित रूप से लाभ मिलेगा। कई बार हमारा फिजिकल वर्क नहीं होता, हमारा कोलेस्ट्रॉल लेवल, ट्राइग्लिसराइड ये बढ़ जाते हैं, तब भी ये दिक्कत आती है। अपना लिपिड प्रोफाइल अपना जांच करा लें। कोलेस्ट्रॉल नॉर्मल है तो बहुत अच्छी बात है, यदि बड़ा हो, भगवान ना करे ऐसा हो, यदि बड़ा हो तो आप लोह रसायन और मेदनाशक गोधनवटी इन दोनों की दो दो गोली दो बार प्रतिदिन सेवन करें, कोलेस्ट्रॉल नॉर्मल होगा। यदि कोलेस्ट्रॉल खून में ज़्यादा है तो खून गाढ़ा हो जाता है, जिसके कारण हमारा बीपी बढ़ जाता है। तो आप इसको प्रयोग में लें, आप निश्चित रूप से स्वस्थ लाभ प्राप्त करेंगे।
बहुत बहुत शुक्रिया वैद्य जी। तो दर्शकों, अभी वक्त तो चला एक छोटे से ब्रेक का, आप कहीं जाइएगा नहीं, हम जल्द वापस लौटेंगे।